नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं हम एंटीबायोटिक के ऊपर। बहुत सारे antibiotics के ऊपर आपने पहले भी वीडियोस देखी होगी हमारी, जिसमें कि आपका रहता है streptomycin ज़्यादातर, जिसमें रहता है tetracycline, उसी के ऊपर जो है एंटीबायोटिक की बात की गई है। पर इसमें जो हमारे पास टेक्निकल रहता है इस एंटीबायोटिक का, वो रहता है हमारे पास Kasugamycin 3%, जो कि सॉल्युबल रहता है लिक्विड में, यानी कि पानी में पूरी तरह से घुलनशील है। तो इसी के ऊपर आज फुल डिटेल में बात करेंगे कि क्या क्या इसका डोज रहता है, क्या कार्य रहता है, कब कब इसका इस्तेमाल किया जा सकता है, किसके साथ इसका इस्तेमाल किया जा जा सकता है और क्या क्या इसके रिजल्ट्स रहते हैं दोस्तों। तो दोस्तों antibiotics हमारे वो लिक्विड्स रहते हैं, दवाइयाँ रहती हैं जिनसे जो है बैक्टीरिया के ऊपर कंट्रोल किया जा सकता है, साथ ही साथ फंगस पे भी जो है साथ इसके साथ कंट्रोल किया जाता है। वैसे तो फंगिसाइड्स का जो इस्तेमाल किया जाता है वो फंगस रोकने के लिए किया जाता है, पर इसके साथ ही साथ जो है एंटीबायोटिक जो है आपके फंगस को भी कंट्रोल करता है और दूसरा जो है बैक्टीरिया को भी कंट्रोल करता है। बहुत सारी स्टेजेस में आपने देखा होगा कि बहुत सारे बैक्टीरियाज लगते हैं जिनको जो है आपका एंटीबायोटिक से उनकी निजात होती है। बहुत सारे आपने देखा होगा स्पॉट लगते हैं, कैंकर लगते हैं, Leaf Mould लगता है, आपका रूट रॉट लगता है, बहुत सारी बीमारियां जैसी है उन पे जो है एंटीबायोटिक ही जो है असर करता है। और साथ ही साथ एंटीबायोटिक को आप बहुत सारे मिक्सचर्स के साथ मिक्स कर सकते हो, जैसे कि आप पीछे वीडियो में देख पा रहे हो, हम इसको जो है कॉपर के साथ इसको मिक्स कर रहे हैं, कॉपर ऑक्सी क्लोराइड के साथ हम इसको अमूमन जो है हमेशा ही इसको मिक्स करते हैं। कॉपर जो आपका कोऑक्साइड आता है, हाइड्रोक्साइड आता है, उसके साथ भी हम इसको मिक्स करते हैं। आप इसको किसी भी फंगिसाइड के साथ, जितने भी आपके फंगिसाइड्स आते हैं कॉन्टैक्ट में आते हैं, भले ही जो है सिस्टमिक में आते हैं, उन सभी के साथ आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका डोज आपका रहता है दोस्तों एक लीटर में पानी में आप इसको एक एक एम एल से लेकर डेढ़ एम एल के आसपास आप इसको मिला सकते हैं। जैसे कि बीस लीटर का आपका पा जो आपका टंकी आती है, स्प्रे टंकी आती है, उसमें आप तीस एम एल डाल सकते हो। वहीं आपकी अनाज वर्गीय फसलें जैसी धान, गेहूँ इत्यादि रहता है तो उसमें आपका हेक्टेयर में चलता है दोस्तों, जिसमें कि आपका जो पानी लग जाता है वो साढ़े सात सौ से हज़ार लीटर के आसपास पानी लग जाता है, जिसमें कि आपका डोज जो रहता है वो एक हज़ार से पंद्रह सौ एम एल यानी एक लीटर से डेढ़ लीटर के आसपास एक हेक्टर में जो है इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और साथ ही साथ दोस्तों ये बिल्कुल एकदम सेफ प्रोडक्ट आपका रहता है। वहीं जहां आपका डब्ल्यू एच ओ में जो है क्लास थ्री में आता है, उसी के साथ साथ ई पी ए में क्लास फोर में आता है दोस्तों। काफ़ी सेफ प्रोडक्ट है, यूज़फुल है और साथ ही साथ जो है बैक्टीरिया को भी कंट्रोल करता है। और इसकी आप जो है ड्रिंचिंग में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, साथ ही साथ इसका स्प्रे में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको हर तरह की फसल में इस्तेमाल कर सकते हैं, बागवानी के क्षेत्र में इस्तेमाल कर सकते हैं। नींबू में आपने देखा होगा कि सिट्रस can Citrus Canker आपका लगता है, उस चीज़ में इसका इस्तेमाल किया जाता है। धान में इसका इस्तेमाल किया जाता है, गेहूँ में इस्तेमाल किया जाता है। टमाटर में आपने देखा होगा बिंदिया छोटे छोटे से स्पॉट लगते हैं, बैक्टीरिया लगता है, उस चीज़ पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। और साथ ही साथ जो आपकी नेमाटोड की समस्या आती है, बैक्टीरिया जो bacterial wilt रहती है, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। खासे तौर पे एक तो आपका वेलम प्राइम का इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी ड्रिंचिंग आपकी शुरुआती पाँच दिनों से पहले दी जाती है, जो कि बेस्ट आपकी ड्रिंचिंग रहती है। उसी के साथ साथ जो है पंद्रह दिन से पहले आप जो है फसल की सिर्फ वो टमाटर में इस्तेमाल किया जाता है। बाकी जो आपका रहता है दोस्तों शिमला मिर्च, बैंगन इत्यादि, या फिर आपकी बेलवर्गीय फसलें जैसे कि आपका गेहूँ, खीरा आ गया, आपकी लौकी आ गई, तोरी आ गई, करेला आ गया, इन आदि फसलों में भी आपके जो bacterial wilt की समस्या देखने को मिलती है। bacterial wilt आपकी जो शुरुआत होती है दोस्तों वो होती है आपकी जब आपकी फसल जो है अपने चरम पे होती है, जब उसका जो है फसल लगना शुरू हो जाती है, फ्लावरिंग आ जाती है, उसके बाद फ्रूट बन जाता है। लगभग जो है पैंतालीस दिन या चालीस दिन के बाद आपको bacterial wilt की समस्या देखने को सामने नजर आती है। तो उस सिचुएशन में भी जो है सबसे बेस्ट आपका रहता है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, उसके साथ साथ जो है एंटीबायोटिक। antibiotics आपको और भी बहुत सारे मिलते हैं, पर बायोमाइसिन जिसमें कि कासोगोमाइसिन आपका तीन प्रतिशत आता है, वो बेस्ट रहता है, अच्छा उसके रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ मैं इसको इस्तेमाल करता हूँ और भी बहुत सारे जो आपके फंगिसाइड्स रहते हैं उनके साथ भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इससे ये भी रहता है दोस्तों कि पौधे में जो इम्यूनिटी होता है वो भी इसमें भी थोड़ी जो है इसमें एबिलिटी आती है, जिससे कि उसकी स्पीड अप होता है, बूस्ट बूस्ट अप होता है पौधे में। और साथ ही साथ दोस्तों जो बायोमाइसिन है वो एक तरह का आपका अमीनो ग्लाइकोसाइड है, यानी कि एंटीबायोटिक है। एक तरह से जो आपका रहता है दोस्तों, जो आपका फंगस और बैक्टीरिया रहता है उसके राइज राइजोम सिस्टम में उसमें अटैक करता है दोस्तों। और साथ ही साथ ये जो है अमीनो एसिड्स के विकास को रोकता है। जो आपके फंगस और बैक्टीरिया रहता है उनके अमीनो एसिड्स पे जो है अटैक करता है, उनके विकास को रोकता है, जिससे कि उनमें प्रोटीन की कमी आ जाती है फंगस और बैक्टीरिया में, जिससे कि उनकी मृत्यु हो जाती है, यानी कि वो ख़त्म हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं, वो रुक जाता है उस चीज़ से। तो इसमें बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहता है दोस्तों इसका बायोमाइसिन का। और काफ़ी ज़्यादा रेट की बात कर लेता हूँ तो काफ़ी आपके महंगे भी आता है दोस्तों। लगभग जो आपका आधा लीटर की पैकिंग आ जाती है वो आपको पड़ती है लगभग 600 से लेके 700 के बीच में। वहीं एक लीटर की पैकिंग आपकी जो आती है वो लगभग जो है तेरह से चौदह सौ रुपये के बीच में आपको मिलती है। इतने में आपको जो है काफ़ी महंगा रहता है दोस्तों। आप 20 लीटर के पंप में जो है इसको 30 एम एल के आसपास जो है इसको डाल सकते हो। और साथ ही साथ दोस्तों आप इसका इस्तेमाल जो है हर तरह की फसल में कर सकते हो, क्योंकि कुछ एक फंगसाइड्स ऐसे रहते हैं दोस्तों जिनका इस्तेमाल जो है आप बड़ी फसलों में करते हो, यानी कि 25 से 30 दिन की आपकी जब फसल हो जाती है उन्हीं में जो है कुछ एक सिलेक्टेड फंगिसाइड्स का इस्तेमाल किया जाता है। पर ये एंटीबायोटिक का दोस्तों आपका ऐसा रहता है जिसका इस्तेमाल आप शुरुआती, यानी कि अगर आपकी पौध जो है बिल्कुल छोटी है, अभी नर्सरी भी आपने डाली है, उसमें भी इसका इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि नर्सरी ही वो चीज़ है जहाँ से आपकी फसल की शुरुआत होती है। वहाँ से अगर आपका पौधा हेल्थी रहता है तो आगे चलकर वो कंटिन्यू जो है काफ़ी हेल्था हेल्थी जो है ग्रो करता है। तो आप इसको नर्सरी में भी इस्तेमाल कर सकते हो। आप छोटी सी जैसे प्लांटेशन करते हो नेक्स्ट डे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हो। और दोस्तों अगर आपने जो है कोई भी, बहुत सारे दोस्तों के ये भी सवाल आते हैं कि हमने जो है डोज़ ज़्यादा कर लिया, इंसेक्टिसाइड का डोज़ ज़्यादा हो गया है, या फिर फंगिसाइड का इस्तेमाल जो है डोज़ ज़्यादा हो गया है, या फिर हमने मात्रा ज़्यादा डाल दी है, जैसे कि किसी को जो है बीस लीटर पानी में जो है बीस एम एल ही डालना था, वहीं आपने चालीस एम एल डाल दिया, पचास एम एल डाल दिया, सौ एम एल डाल दिया, तो उसके लिए क्या किया जाए? तो उसके लिए आपका बेस्ट रहता है एंटीबायोटिक, उसका आप छिड़काव कर दीजिए उसके ऊपर। तो उस चीज़ से जो है पत्ते आपने देखा होगा कि अगर आपका डोज ज़्यादा हो जाता है या फिर आप मिक्सचर कर लेते हो कभी कभार फंगिसाइड इंसेक्टिसाइड का, जिनका मिक्सचर आपको नहीं करना होता है, फिर भी जो आप उनका मिक्स करके उनको स्प्रे करते हो, तो उससे होता है कि पत्तियाँ जो ऊपरी लेयर होती है वो झुलस जाती है, ख़त्म हो जाती है, जिससे कि आपका जो स्टोमेटा रहता है, प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है आपकी स्टोमेटाज के अंदर फोटोसिंथेसिस, तो वो चीज़ ख़त्म हो जाती है, डैमेज हो जाती है, जिससे कि पौधे में जो है काफ़ी ज़्यादा जो है विकास में कमी आती है, उसकी बढ़वार में कमी आती है, प्रोडक्शन में कमी आती है, फूल झड़ना शुरू हो जाते हैं। क्योंकि वो अमूमन बात है जैसी उसकी जो उसकी त्वचा होगी, जो उसमें जो पत्ता होगा वो जल जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, तो उसमें खाना नहीं बन पाएगा, पौधे का विकास अच्छे से नहीं हो पाएगा, उसी से जो आपकी प्रोडक्शन में भी कमी आती है। तो उस स्टेज में भी जो है आप एंटीबायोटिक का छिड़काव कर सकते हो, सिंगल ही इसका इस्तेमाल कर सकते हो। और साथ ही साथ जब भी आप जो है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का इस्तेमाल करते हो, चाहे भले ही आपके पास ब्लाइटॉक्स हो, सिजेंटा का ब्लू कॉपर हो या किसी भी कंपनी का आपके पास कोई भी कॉपर हो, उसके साथ आपने हमेशा जो है एंटीबायोटिक को डालना है, आप इसको डाल के ही चलें। और साथ ही साथ जो आपका वायरस लगता है फसलों में, आपने देखा होगा एक कुंकरा रोग लगता है, जिसमें कि आप बहुत सारे पीजीआर का इस्तेमाल करते हो उनके पत्ते हैं फैलाने के लिए, या जिसमें कैल्शियम भी डाला जाता है, या फिर आप ट्राइकोंटानोल भी डालते हो। मैं आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी ट्राइकोंटानोल, उसमें भी मैंने इसको इस्तेमाल किया था, काफ़ी अच्छे रिजल्ट देखने को मिले थे, जिससे कि पत्तियाँ हमारी जो है खुल गई थी अच्छे से। और जो कोंकरा रोग आपका वायरस लगता है वो कुछ एक वैरायटीज़ में लगता है, काफ़ी दोस्तों से बात हुई थी तो उसके बाद ये निष्कर्ष निकला था कि वो कुछ एक वैरायटीज़ में, सिलेक्टेड वैरायटीज़ में ही वो बीमारी सामने देखने को मिलती है, क्योंकि एक ही प्लॉट में जो है अलग अलग वैरायटीज़ लगाने के बाद भी कुछ एक वैरायटीज़ में उसका एक भी लक्षण सामने नहीं आया था, जो आपका कुंकरा रोग रहता है, वायरस रहता है। मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक डाल दूँगा वीडियो का ट्राइकोंटानोल की क्या चीज़ है और जो कुंकरा रोग आप, रोग आपको लगता है वो क्या चीज़ है, तो उससे आप समझ पाओगे बेटर कि वो कुछ एक सिलेक्टेड स्पीसीज़ में ही नज़र आया है, बाकी सब में नहीं वो रोग लगा है। तो वो उस चीज़ से निजात पाने के लिए भी दोस्तों ये आपका बायोमाइसिन जो रहता है वो काफ़ी यूज़फुल रहता है। यही नहीं दोस्तों, आप और भी antibiotics का इस्तेमाल कर सकते हो। साथ ही साथ यही जो जानकारी आपको इसको इस वीडियो में दी जा रही है वही आपकी जो अनदर antibiotics के लिए भी बेटर रहती है। नाम नहीं, नहीं लेना चाहूँगा औरों का, पर बायोमाइसिन के काफ़ी अच्छे मुझे ज़्यादा रिजल्ट्स लगे उनके मुकाबले। और साथ ही साथ दोस्तों आपका जो है आप बागवानी के क्षेत्र में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, नींबू में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, सेब में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, और आपका गलगल उसमें भी इस्तेमाल कर सकते हो, संतरे में इस्तेमाल कर सकते हो, आम में इसका इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत सारे मतलब इवन जितनी भी आपकी फसल रहती है सब में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है और काफ़ी अच्छे बेटर रिजल्ट्स आपको देखने को मिलते हैं, आपकी प्रोडक्शन काफ़ी जो है बढ़ जाती है। तो दोस्तों इसी के साथ अपना मूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर कोई सवाल या सुझाव रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।